प्रेंड्स मैं हूँ अदनान और आप देख रहे हैं दा स्मार्ट मुवीज वाक आज हम रिव्यू करने वाले हैं नेट्फ्लिक्स प्रेलीज हुई दा कोईन्स गेमबेड इसे पहले एक छोड़ी जी बात वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कोना ना बूले लगबग एक घंटे की है जिसमें लीट रोल में है आनियर टेलर जॉय जिन्होंने बैथ हार्मन के करेक्टर को प्ले किया है बैथ हार्मन जो के बच्पन में ही एक एक्सिडेंट की वेज़े से अनात हो जाती है उसके बाद वह एक आश्रम में रहने लगती है आश्रम में जो चैस पर आधारित हैं जैसे कि दा डार्क होर्स कोईन ओफ कैटवे एंड पॉंड सेक्रिपाइस यह तीनों ही फिल्म है चैस पर बनी है और बहुत जबर्दस फिल्में हैं अब हम देखते हैं कि इस फिल्म में हमें ऐसा क्या नया देखने को मिलता है स्क्रिप्ट और कहानी की बात करें तो राइडर नहीं यहां कमाल कर दिया है इतनी जबर्दस स्क्रिप्ट और इसकी कहानी लिखी गई है कि पूरी वैब सीरीज में देखते ही बनती है कहानी इसकी इतनी मज़ेदार है कि पूरे एंड तक आपको अपने साथ बांग के रखते हैं बात कर आए एक्शन, कॉमेडी, सस्वेंज और हॉरर की जो इसमें है ही नहीं जिन लोग को मास मूवीज देखना पसंद है और जो लोग सिर्फ मूवीज, एंडर्टेंड्मेंट, एंडर्टेंड्मेंट के निए देखते हैं तो वो इस वैब सीरीज से कोसो दूर रहे बैथ हर्मन के अलावा और भी बहुत सारे कैरेक्टर इस वैब सीरीज में है और सब को बहुत अच्छा स्पेस बूलाए और सब ने ही जबरदस काम किया है तेलर जो आई यानि बैत हर्मन ने जबरदस एक्टिंग का मुझारा किया है और उन्होंने पूरी वेब सीरीज में अपनी एक्टिंग के बलबूते पर और्डियन्स को बांग के रखा है अब बात कर लेते हैं इस वेब सीरीज की कुछ कमियों की ये वेब सीरीज थोड़ी स क्रिटिक्स ने इस वेब सीरीज को पसंद किया है आएमडी पे इसकी रेटिंग 8 से अबव है और मेरी रेटिंग दा कोई गेमिंग की निये 5 आउट और 4 मेरा रिव्यू आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखकर जहूर बताएं आप देख रहेते स्मार्ट मुवीज चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें मिलते हैं नेक्स वीडियो में जब तत कि मिये की वाचिंग